अपने ही राज्य को संभाल लें वही बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से योगी बाबा का दबदबा देखा जाता है, योगी का बुलडोजर की राजनीति देखी जाती है, तो उससे कहीं ना कहीं अछूते akhilesh yadav भी नहीं रहे हैं। और akhilesh yadav चाहते हैं कि एक चुनाव जीतने के बाद वो ये कोशिश कर रहे थे कि बस अब तो उत्तर प्रदेश का चुनाव भी जीत लूंगा। अब कांग्रेस पार्टी के साथ झगड़ा करते हुए भी नजर आए थे। अगर वो ये सोच लें कि एक साथ मिलकर लड़ाई लड़नी है तो यहाँ पर फूट नहीं पड़ेगी। जैसे कांग्रेस की सुप्रिया की बात करें, जो कांग्रेस की प्रवक्ता भी है, वो ये कहती भी नजर आई थी कि अगर एक परिवार का हिस्सा है और परिवार के बीच में तो कहा सुनी हो जाती है, उसको इतना बड़ा ना बनाया जाए। और मीडिया कर्मियों से खुद कांग्रेस की तरफ से ये भी कहा गया था कि इन मामलों
नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9news और स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम सिंहासन 2024 का में, जहां पर 2024 के कई मुद्दे और विवाद यहां पर हम उठाते हुए नजर आएंगे। पैनी नजर यहां पर 2024 के चुनावों पर बनी रहेगी, क्योंकि शासन में यहां पर मौजूद BJP सरकार के ऊपर कई आरोप लग रहे हैं और लगातार BJP के सामने चुनौतियां भी यहां पर आ रही हैं। और अब यहाँ पर एक बड़ी चुनौती सामने आ चुकी है सपा प्रमुख akhilesh yadav की। आपको बता दें, यहाँ पर मुलायम सिंह यादव जो संस्थापक है समाजवादी पार्टी के, उनके जन्म, उनकी जयंती के अवसर पर यहाँ पर सपा की एक बड़ी बैठक होती है और वहां पर कहा जाता है कि अगर 40 से ज़्यादा सीटें यहाँ पर आ जाती हैं सपा पार्टी की, तो यहाँ पर जोर दिया जाएगा कि यहाँ पर akhilesh yadav को पीएम पद के लिए आगे किया जाए और उनको प्रधानमंत्री बनाया जाए, क्योंकि ये सपना नेताजी का था कि वो प्रधानमंत्री बने। वो प्रधानमंत्री बनते बनते रह गए। उनका यही सपना था कि, कि समाजवाद से या फिर समाजवादियों से कोई पीएम यहाँ पर देश का बनना चाहिए जो देश का नेतृत्व करे। एक घटना की यहाँ पर बात करी कि किस तरीके से षड्यंत्र किया गया कि यहाँ पर नेताजी प्रधानमंत्री ना बने और तभी से उनका सपना था कि उनकी पार्टी से कोई व्यक्ति बने। और अब इसके ऊपर akhilesh yadav के चाचा shivpal yadav ने अभी मोहर लगा दी है और कहा कि नेताजी का सपना हम पूरा करेंगे और akhilesh yadav को यहाँ पर पीएम बनाएंगे। तो एक नई चुनौती यहाँ पर सामने आ चुकी है। इससे पहले जो बड़ी चुनौती थी वो इंडिया अलायंस की चुनौती थी, जिसमें राहुल गांधी एक प्रमुख नेता के तौर पर देखे जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि पीएम उम्मीदवारी उनके ही सर पर होगी। और यहां पर दो मुद्दे सामने निकल के आ गए। पहला तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगे दो पीएम यहाँ पर चेहरे, पीएम चेहरे यहाँ पर तैयार हो चुके हैं। यहाँ पर इंडिया अलायंस में भी शायद कुछ विघटन आ सकते हैं अखिलेश और राहुल के बीच। मध्य प्रदेश के चुनाव में भी हमने देखा था कि उन दोनों के बीच काफ़ी कहा सुनी हुई थी। उनके पार्टी के नेता यहाँ पर आपस में लड़ते हुए नजर आए थे क्योंकि सीटों का बंटवारा नहीं हुआ था। और ऐसे में बड़ा चैलेंज सपा ने अपने आप को दे दिया है कि 40 सीटें जीतकर हम प्रधानमंत्री जो हैं यहाँ पर akhilesh yadav को घोषित कर देंगे और इंडिया अलायंस में यहाँ पर दबाव बनाएंगे कि उनको पीएम बनाया जाए। तो यहाँ पर ये मुद्दा लगातार यहाँ पर गर्म चल रहा है और इस मुद्दे पर बात करने के लिए नाजमीन हमारे साथ हैं, उनसे यहाँ पर अपने कई सारे सवाल हम दागेंगे कि क्या यहाँ पर akhilesh yadav अभी इतना निखर चुके हैं या इतनी राजनीति में आगे आ चुके हैं कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टक्कर दे सकते हैं, और क्या सपा ये अपना चैलेंज पूरा कर पाएगी कि 40 सीटें जीतकर यहाँ पर पीएम उम्मीदवारी ठोकते?
देखिए, akhilesh yadav की बात करें <clears throat> तो उत्तर प्रदेश में ही छोटे चुनाव नहीं जीत पाते हैं। घोसी उपचुनाव की बात करें, बेशक यहाँ पर akhilesh yadav की जीत नजर आती है, क्योंकि घोसी चुनाव की बात करें, जिन दो सीटों पर चुनाव हो रहे थे, रामपुर की स्वार और छानवे सीट का जिक्र कर लें तो यहाँ पर कहीं ना कहीं दबदबा समाजवादी पार्टी का ही था इन सीटों पर। और समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों की बात करें तो यहाँ पर उनको चाहने वाले बहुत थे और यहाँ पर वोट देने वाले भी बहुत थे, और ऐसे में यहाँ पर समाजवादी पार्टी घोसी का उपचुनाव जीत पाए। लेकिन उत्तर प्रदेश में जो निकाय चुनाव हुआ था उसमें भारतीय जनता पार्टी की जीत दिखाई देती है। तो कहीं ना कहीं akhilesh yadav अपने ही राज्य को संभाल लें वही बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से योगी बाबा का दबदबा देखा जाता है, अ, योगी का बुलडोजर की राजनीति देखी जाती है, तो उससे कहीं ना कहीं अछूते akhilesh yadav भी नहीं रहे हैं। और akhilesh yadav चाहते हैं कि एक चुनाव जीतने के बाद वो ये कोशिश कर रहे थे कि बस अब तो उत्तर प्रदेश का चुनाव भी जीत लूंगा। अब कांग्रेस पार्टी के साथ झगड़ा करते हुए भी नजर आए थे कि भाई हमें सीटें क्यों नहीं दी। विधानसभा चुनाव की बात करें मध्य प्रदेश में तो एक बड़ा झगड़ा करते हुए नजर आए थे, कांग्रेस ने हमें सीट नहीं दी, कांग्रेस ने वादा खिलाफी किया है, ये तमाम आरोप लगाते हुए ये दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि akhilesh yadav एक ऐसा चेहरा और एक ऐसा आ, आ, राजनेता के रूप में नजर आ रहे हैं कि अगर उन्हें की किसी को जरूरत भी नहीं है या उन्हें किसी की जरूरत नहीं है तो वो आसानी से कोई भी चुनाव जीत सकते हैं। लेकिन देखा जाए इंडी गठबंधन की बात करें तो इंडी गठबंधन में ही कई ऐसे चेहरे हैं जो प्रधानमंत्री के दायित्व के लिए सही माने जाते हैं, तो उसमें akhilesh yadav का नाम कहीं पर भी नहीं आता है। सबसे पहले नाम का जिक्र किया जाए तो राहुल गांधी को लेकर कहा जाता है कि राहुल गांधी अगले पीएम के चेहरे के रूप में हो सकते हैं। उसके बाद अरविंद केजरीवाल को लेकर कहा जाता है कि वो भी पीएम चेहरे के रूप में हो सकते हैं। उसके बाद नीतीश कुमार की चर्चाएं भी की जाती है और नीतीश कुमार के तो पोस्टर महाराष्ट्र में और तमाम और जगह पर भी लगे थे, जिस दौरान वो यहाँ पर ये कहते हुए नजर आ रहे थे कि अगला प्रधानमंत्री कौन, नीतीश कुमार। तो जब इतने बड़े चेहरे यहाँ पर मौजूद हैं और उन पर ही कोई फैसला नहीं हो पा रहा है तो akhilesh yadav तो कहीं दूर दूर तक नजर आते हैं। बेशक इंडी गठबंधन का हिस्सा है, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर समाजवादी पार्टी चालीस सीटों जीत, चालीस सीटें जीतने का दावा भी कर दे, लेकिन कहीं ना कहीं akhilesh yadav पीएम चेहरे के लिए सटीक नहीं बैठते हैं।
आ, तो ऐसी चीज़ें क्या हैं कि इंडिया अलायंस के अंदर आ, इसका गठ गठबंधन होने के बाद ही ऐसी चीज़ें सामने आ रही हैं कि नेताओं के बीच लड़ाई देखी जा रही है, सीटों पर यहाँ पर चयन नहीं हो पा रहा कि कौन उतरेगा, उसको लेकर झगड़ा हो रहा है। तो क्या इंडिया अलायंस यहाँ पर 2024 तक जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टक्कर दे पाएगा, एनडीए को यहाँ पर टक्कर दे पाएगा? क्योंकि अभी आपस में ही नहीं बन रही। और यहाँ पर क्या बड़ा कारण हो सकता है कि इन दो दिग्गज नेताओं की यहाँ पर कहासुनी देखी जा रही है और कांग्रेस अगर सपा अलग हो जाते हैं तो यहाँ पर कितना जो है नुकसान यहाँ इंडिया अलायंस का होगा?
देखिए, सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है कि खुद विपक्षी पार्टियाँ जब इस इंडी गठबंधन में शामिल हुई, एक बड़ा गठबंधन बनाया गया अट्ठाईस दलों का, तब ये गठबंधन सिर्फ लोकसभा चुनाव को देखते हुए बनाया गया था कि अगर तमाम पार्टियाँ एक साथ आ जाएँगी तो आसानी से नरेंद्र मोदी जी को टक्कर दे सकती हैं। हमारे माननीय प्रधानमंत्री की कुर्सी जो है उसको कहीं ना कहीं छीना जा सकता है। जिस राजतंत्र की बात कही जा रही है कि देश में प्रधानमंत्री राजतंत्र फैला रहे हैं, उस लोकतंत्र को जिंदा करने के लिए यहाँ पर एकता दिखाई गई थी। लेकिन akhilesh yadav का ये कहना था कि कहीं भी जा रहे हैं वहाँ पर सहयोग देना चाहिए। अब akhilesh yadav को मध्य प्रदेश में सीटें चाहिए थी, कांग्रेस वो सीटें नहीं दे पाई। यहाँ पर खुद कमलनाथ ने दावा किया था कि akhilesh yadav की मांग ये नहीं है कि कितनी सीट, akhilesh yadav की मांग है कि कौन सी सीट दी जाए। तो वही सीट पर बड़ा घमासान देखा गया। तो akhilesh yadav ने ये मान लिया कि भैया इंडी, इंडी गठबंधन तो अपना फायदा देख रहा है, कांग्रेस पार्टी अपना फायदा देख रही है, तो ये फायदा यहाँ पर कौन देख रहा है, वो तो akhilesh yadav देखते हुए नजर आ रहे थे। तो जो इंडी गठबंधन में फूट का कारण बन सकता है वो आपसी सहमति, अ, ना होने की वजह से हो सकता है। अगर तमाम पार्टियाँ ये सोचने लग जाएँ कि उनकी पार्टी बड़ी है, उनकी पार्टी से पीएम चेहरा होना चाहिए, तो फूट पड़ना तय है। लेकिन अगर वो ये सोच लें कि एक साथ मिलकर लड़ाई लड़नी है तो यहाँ पर फूट नहीं पड़ेगी। जैसे कांग्रेस की सुप्रिया की बात करें, जो कांग्रेस की प्रवक्ता भी है, वो ये कहती भी नजर आई थी कि अगर एक परिवार का हिस्सा है और परिवार के बीच में तो, अ, कहा सुनी हो जाती है, उसको इतना बड़ा ना बनाया जाए। और मीडिया कर्मियों से खुद कांग्रेस की तरफ से ये भी कहा गया था कि इन मामलों को तूल ना दी जाए। तो कहीं ना कहीं कुछ लोग चाहते हैं कि गठबंधन मजबूती के साथ बना रहे, लेकिन कुछ लोग ये चाहने की कोशिश कर रहे हैं कि वो सबसे बड़े हैं, उनकी पार्टी सबसे बड़ी है, तो यही कारण फूट का बन सकता है।
आ, तो लगातार यहाँ पर देखा जा रहा है कि BJP को चुनौती तो दी जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी पार्टी को ही प्रमुख माना जा रहा है, अपनी पार्टी पर यहाँ सब ध्यान दे रहे हैं। इंडिया अलायंस की जो यहाँ पर नीति है कि साथ मिलकर चलना है, लेकिन अपनी पार्टी की प्रमुखता को देखते हुए यहाँ पर कहीं ना कहीं इंडिया अलायंस के बीच यहाँ पर जो है एक साझेदारी नहीं बन पा रही और यहाँ पर सपा के वरिष्ठ नेताओं के बड़े ऐलान के बाद कहीं ना कहीं इंडिया अलायंस के कानों तक ये बात पहुंची होगी और अब कहीं ना कहीं यहाँ पर चर्चाएं शुरू हो गई होंगी कि अगर यहाँ पर सपा नेता इस तरीके से बयान देंगे, अगर सपा नेता ऐसे पीएम उम्मीदवारी के ताल ठोकते हुए नजर आएंगे तो आखिर कैसे इंडिया अलायंस का ये सपना पूरा होगा कि 2024 में BJP को हरा सके। बाकी और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।